Hi guys welcome back to my channel this your the pharma girl I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। इस आज के video B pharmacy eight semester वाले बच्चों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में हम देखेंगे B Pharmacy eight semester का प्रोजेक्ट के प्रोजेक्ट के अंदर का कंटेंट कैसा होता है। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हुए इस हेल्पफुल वीडियो सो गाइज़ ये रहा आपका B Pharmacy eight semester का प्रोजेक्ट। गाइज़ देखिए, आप इस प्रोजेक्ट की हेल्प से पता लगा सकते हो कि एट सेमेस्टर में प्रोजेक्ट कैसे बनते हैं। And one more thing guys इस प्रोजेक्ट में मैंने थोड़ी बहुत कॉन्फिडेंशियल चीज़ें हाइड कर दी हैं, जैसे कॉलेज का नाम एनरोलमेंट नंबर रोल नंबर तो जिसका भी ये प्रोजेक्ट है उसको कोई इशू ना हो ओके तो चलिए अब हमें प्रोजेक्ट देखना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको इस तरीके का फ्रंट पेज बनाना होता है, जिसमें पहले आपको लिखना होता है कि आपके प्रोजेक्ट का नेम क्या है, जैसे इसमें formulation of evolution of poly herbal powder shampoo तो ये इस प्रोजेक्ट का नाम है। फिर आपको लिखना है अपनी यूनिवर्सिटी का नाम या अपने कॉलेज का नाम, जैसे कि ये पी जी रोहतक यूनिवर्सिटी का है। तो फिर आपको यहाँ पे अपने कॉलेज का नाम लिखना है, फिर उसके बाद रोल नंबर और अपना एनरोलमेंट नंबर, जैसा भी आपकी कॉलेज चाहता है वैसे आपको लिखना है। नेक्स्ट उसके बाद आपका डिक्लेरेशन आता है। डिक्लेरेशन में आपको बस वही लिखना है कि ये जो आपका प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट को बनाने में आपकी किस किस ने हेल्प करी या फिर किसके अंडर रह के आपने प्रोजेक्ट बनाया है। जैसे यहाँ पे पूजा, मिस पूजा जो असिस्टेंट प्रोफेसर है, उनके अंडर में रह के और प्रिंसिपल के अंडर में रह के स्टूडेंट ने ये प्रोजेक्ट बनाया है। तो इस तरह से आपको लिखना होता है। नेक्स्ट फिर हमारा आता है एक्नॉलेजमेंट। एक्नॉलेजमेंट में बस आपको यही लिखना है कि जैसे इसमें लिखा हुआ है that I receive a lot of help from several people to complete this project. I would इसमें आपको अपने टीचर्स का thank you लिखना होता है और आपको ये लिखना होता है कि आपके कॉलेज ने कितनी हेल्प करा, ये सब वगैरह आपको एक्नॉलेजमेंट में लिखना होता है। बाकी देखिए, आप सेम ऐसे एक्नॉलेजमेंट मत लिख देना, आपका एक बार अपने कॉलेज से भी पूछ लेना कि उनको कैसा एक्नॉलेजमेंट लिखवाना है, क्योंकि हर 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 कॉलेज अपना अपना ही कंटेंट लिखने को बोलता है, ठीक है। तो फिर आपको एक्नॉलेजमेंट लिखना है। नेक्स्ट उसके बाद आपको अपने प्रोजेक्ट का कंटेंट लिखना है कि आपके प्रोजेक्ट में आपने क्या क्या लिखा है। जैसे कि इस तरह से आपको इंडेक्स की फॉर्म में अपना कंटेंट बनाना होता है। जैसे कि यहाँ पे पहले सीरियल नंबर डाला है, टाइटल डाला है, पेज नंबर डाला है, सीरियल नंबर पहले इंट्रोडक्शन, फिर उसका पेज नंबर लिखना है, फिर literature review, aim and objective, इस तरह से आपको अपना कंटेंट बनाना होता है। नेक्स्ट अब चलते हैं हम अपने कंटेंट की तरफ। तो सबसे पहले इन्होंने देखो ऐसे पिक्चर्स की फॉर्म भी आप यूज़ कर सकते हो, आपकी मर्जी है। अगर आपका कॉलेज चाहता है कि आप पिक्चर्स ऐड करो तो आप पिक्चर्स ऐड करो, अगर आपका कॉलेज चाहता है कि आप पिक्चर्स ऐड मत करो तो पिक्चर्स ऐड मत करो। ठीक है, क्योंकि देखो हर जो भी प्रोजेक्ट बनता है ना उसके अंडर जो है जैसा आपका कॉलेज वाले चाहते हैं उसी तरह से प्रोजेक्ट बनाने होते हैं। तो चलिए अब हम कंटेंट देखते हैं कि किस तरह से आपको कंटेंट लिखना होता है। तो देखो चैप्टर वाइज चलता है, तो ये ये तो ये पैटर्न तो सेम ही होता है कि चैप्टर वन हमारा इंट्रोडक्शन होता है, फिर आपको इंट्रोडक्शन लिखना होता है। जैसे कि <clears throat> यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है, जैसे इनका ह्यूमन हेयर के बारे में प्रोजेक्ट था, सबसे पहले उन्होंने ह्यूमन हेयर को समझाया है, फिर इस तरह से इन स्टूडेंट ने इस हेयर का डायग्राम भी दिया गया है, डायग्राम और पिक्चर्स पेस्ट करी है जो आप भी यूज़ कर सकते हो, है ना। तो और ये जो आप देख रहे होंगे ब्रैकेट में कुछ नहीं, ये बस आपके रेफरेंस होते हैं कि आपने कौन सा रेफरेंस नंबर लगाया है, जो आपको एंड में लिखना होता है वो आप समझ जाओगे, ठीक है। तो इस तरह से देखो इन्होंने इसे ह्यूमन हेयर समझा रखा है। फिर आपको इस तरह से फिर नेक्स्ट टॉपिक आता है ग्रोथ साइकिल, वो भी बताया हुआ है, इसमें भी इन्होंने यूज़ करी हुई है पिक्चर्स। तो आप देखो इस प्रोजेक्ट से आइडिया लेके आप जान सकते हो कि ये प्रोजेक्ट आपको कैसे बनाना है। ओके, नेक्स्ट फिर उसके बाद जैसे कि इन्होंने डैंड्रफ समझाया है, डैंड्रफ में भी इन्होंने सबसे पहले पैराग्राफ के फॉर्म में लिखा हुआ है और अच्छी तरह से काफ़ी साफ़ सुथरा प्रोजेक्ट है, अच्छे से आप देख सकते हो। फिर इन्होंने शैम्पू के बारे में बताया है कि benefits of shampoo, types of shampoo क्या होते हैं। तो आप इस प्रोजेक्ट से बहुत हेल्प ले सकते हो गाइस, तो इस वीडियो को ज़रूर देखो, ठीक है। फिर उन्होंने थोड़ा बहुत बता रखा है कंटेंट में कि एडवांटेजेस ऑफ हर्बल शैम्पू वगैरह क्या होते हैं ये सब, ठीक है। फिर लास्ट में बस उन्होंने ये समझाया है कि थिकनर्स, कंडीशनर वगैरह क्या होते हैं। फिर हमारे चैप्टर वन यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। देन हम मूव ऑन करते हैं चैप्टर टू की तरफ, जहाँ पे यहाँ पे लिटरेचर रिव्यू लिखा होता है। लिटरेचर रिव्यू में आपको कुछ नहीं करना होता। लिटरेचर रिव्यू में जो भी आपने जनरल यूज़ किया है ना, या फिर जो भी आपने आर्टिकल यूज़ किए हैं, उसका जो समरी, थोड़ा सा समरी वगैरह, कंक्लूजन वगैरह आपको लिटरेचर सर्वे में लिखना होता है। एक स्पेसिफिक पैटर्न होता है इसका, जैसे कि यहाँ पे प्रीति पी जया जो है और Padmini K Shrikant J Lohia, Shweta and P Vengal, ये सब क्या है, राइटर्स के नाम है, ठीक है। तो आपको राइटर्स के नाम लिखने होते हैं। फिर उसके बाद आपको क्या लिखना होता है कि थोड़ा सा एक छोटा सा आप देख लोगे ना, जब भी आप जनरल कोई भी लोगे तो वहाँ पे समरी वाला सेक्शन होता है, वहाँ से थोड़ा सा पैराग्राफ उठा के कॉपी पेस्ट करना होता है इसमें, ठीक है। बाकी एक बार अपने कॉलेज वाले से पूछ लेना कि उनको कैसा लिटरेचर सर्वे चाहिए, तो फिर आपको लिटरेचर सर्वे लिखना होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे उन्होंने थोड़ी टेबल भी बना रखी है हर्बल कॉन्स्टिट्यूएंट्स एंड यूजेस की लिटरेचर सर्वे के अंदर। तो इस तरह से आप ये टेबल्स का फॉर्म भी यूज़ कर सकते हो। जैसे इन्होंने काफ़ी अच्छे पिक्चर्स यूज़ करे हैं तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। नेक्स्ट आपका जो चैप्टर थ्री आता है वो होता है आपका एम एंड ऑब्जेक्टिव। तो एम एंड ऑब्जेक्टिव में बस आपको एक तो आपको प्रैक्टिकल भी करना होता है एट सेमेस्टर के प्रोजेक्ट में, एक लैब में एक प्रैक्टिकल परफॉर्म होता है। जैसे कि इन्होंने हर्बल शैम्पू पाउडर बनाया है, तो इस तरह से उन्होंने जो प्रोजेक्ट किया होगा उसी के बारे में लिखा है कि इसके ऑब्जेक्टिव क्या है, ये सब इन्होंने लिख रखा है। नेक्स्ट हमारे चैप्टर फोर में क्या होता है, plan of work. Plan of work में आपने बस ये लिखना है कि ये वर्क आपने कैसे किया, जैसे literature survey, selection of drug, pre formulation studies, formulation preparation, evaluation of prepared formulation, तो ये सब आपको प्लान ऑफ वर्क में लिखना होता है। नेक्स्ट हमारा चैप्टर फाइव आता है drug and excipient profile. Drug and excipient profile में बस आपको जो ड्रग्स होते हैं उसके बारे में लिखना है, जैसे herbs used in the thermal in herbal shampoo, जैसे नीम वगैरह यूज़ होता है, तुलसी वगैरह यूज़ होता है, तो ये सब इसमें आपको लिखना होता है। नेक्स्ट हम चैप्टर चलते हैं चैप्टर फोर, चैप्टर सिक्स की तरफ। चैप्टर सिक्स में जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको एक्सपेरिमेंट करना होता है, जो भी हमारा एट सेमेस्टर में जो भी आपका प्रोजेक्ट होता है, तो यहाँ पे जो एक्सपेरिमेंटल वर्क है वो आपने लिखा हुआ है, ठीक है।
तो देखो जैसे कि इन्होंने प्रोजेक्ट लैब में परफॉर्म किया है तो इन्होंने क्या कर रखा है, पिक्चर्स भी पेस्ट कर रखी हैं। जैसे सबसे पहले ड्राइंग, सबसे पहले कलेक्ट करेंगे प्लांट मटेरियल को, फिर ड्राई करेंगे, ग्राइंडिंग करेंगे, वेइंग करेंगे, सीविंग करेंगे, इस तरह से हम शैम्पू पाउडर को बना देंगे। फिर पैकेजिंग एंड लेबलिंग करेंगे, मिक्सिंग करेंगे, तो ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। फिर नेक्स्ट आता है इवैल्यूएशन ऑफ हर्बल शैम्पू की इवैल्यूएशन टेस्ट, जैसे ऑर्गेनोलेप्टिक इवैल्यूएशन, जनरल इवैल्यूएशन, ये सब इसमें स्टूडेंट ने मेंशन कर रखे हैं। वैसे ये प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा लगा मेरे को, काफ़ी सही से अच्छे से लिख रखा है, तो ये इस प्रोजेक्ट की हेल्प आप ले सकते हैं। ये मैं टेलीग्राम में आपको शेयर कर दूंगी। नेक्स्ट जैसे कि चैप्टर सेवन में आपको रिजल्ट एंड डिस्कशन लिखना होता है, इसमें आपको लिखना है कि आपके क्या टेस्ट आए, आपके टेस्ट का क्या रिजल्ट आया, ठीक है, आपने कौन से कौन से टेस्ट किए, यही आपको इसमें लिखना होता है। नेक्स्ट हमारा जो चैप्टर एट आता है वो आपको कंक्लूजन होता है। कंक्लूजन में बस जो भी आपने प्रोजेक्ट किया है वो आपको लिखना होता है। नेक्स्ट आपका आता है रेफरेंसेस, जो मैं आपको बता रही थी कि आप सोच रहे होंगे ब्रैकेट में क्या लिखा है। ब्रैकेट में गाइस बस इसमें रेफरेंस रेफरेंस नंबर डाल रखे हैं, ठीक है। तो ये हमारा रेफरेंस है, जैसे कि ये हमारे रेफरेंस स्टूडेंट ने ऐड कर रखे हैं कि टोटल ट्वेंटी सेवन रेफरेंस लगे इस प्रोजेक्ट में। सो, यही था ये प्रोजेक्ट हमारा B Pharmacy th semester का। ये प्रोजेक्ट मैं आपको टेलीग्राम में शेयर ज़रूर कर दूंगी, तो आप इसे हेल्प ले सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ऐसी हर तरह की वीडियो देखने के लिए। And do not forget to follow my Instagram and Telegram, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you so much.